दोस्तों, जब से भारत के द्वारा अपने अग्नि फाइव मिसाइलों के साथ MIRV मतलब मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेबल रीएंट्री व्हीकलों का परीक्षण को अंजाम दिया गया है, तब से कई सारे देशों के मीडिया और डिफेंस एक्सपर्टों के बीच में इन हथियारों को लेकर चर्चा किया जा रहा है। और दोस्तों, इन मिसाइलों के टेस्ट के बाद कई महीनों तक चाइना और पाकिस्तान के अंदर भी इन मिसाइलों को लेकर काफी बढ़ चढ़ के चर्चा किया गया और उस चर्चा से एक बात तो एटलीस्ट ये साबित हो गया है कि चाइना और पाकिस्तान भारत के MIRV टेक्नोलॉजी से काफी अधिक डरता है। पर दोस्तों, अब अमेरिका के यूनिवर्सिटीज के अंदर भी एक्सपर्टों के तरफ से भारत के अग्नि फाइव और अग्नि फाइव में इस्तेमाल होने वाले MIRV टेक्नोलॉजी को लेकर काफी अधिक चर्चा किया जा रहा है। इवन देखा जाए तो यूनिवर्सिटी के एनालिस्टों के तरफ से इन मिसाइलों को लेकर ऐसे ऐसे बातों को रखा जा रहा है जो काफी हैरानपूर्ण है। ऐसे ही एक अमेरिकी यूनिवर्सिटी के एनालिस्ट का मानना है कि भारत की तरफ से जो अग्नि फाइव मिसाइल और उसमें MIRV टेक्नोलॉजी का टेस्ट किया गया है, वो असल में भारत और चाइना के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसे और बढ़ावा देगा। हालांकि दोस्तों, इस तरीके के बातों को कहने से पहले उस एक्सपर्ट को ये सोच लेना चाहिए था कि चाइना के तरफ से भी लगातार MIRV टेक्नोलॉजी का टेस्ट किया जा रहा है और इससे अगर भारत के साथ चाइना का कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता है तो भारत के मिसाइलों से भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं बढ़ेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो चर्चा है ये असल में अमेरिका के कोलोराडो शहर में स्थित यूनिवर्सिटी ऑफ डेनवर्स के असिस्टेंट प्रोफेसर देवक दास की तरफ से शुरू किया गया। दोस्तों, मिस्टर दास की तरफ से अपने एनालिसिस में ये बताया गया है कि भारत के द्वारा कुछ ही समय पहले मतलब 11 मार्च 2024 के दिन सफलतापूर्वक अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल को मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेबल रीएंट्री व्हीकलों से लैस करके परीक्षण किया गया। और दोस्तों, मिस्टर दास के एनालिसिस में यह भी दावा किया गया है कि परमाणु हथियारों के संख्या में और उसके डिलीवरी मैकेनिज्म में चाइना को जो फिलहाल बढ़तरी था उसके विरुद्ध भारत की तरफ से ये जो परीक्षण किया गया है इससे भारत के जो न्यूक्लियर डिटरेंस कैपेबिलिटी है उसमें काफी वृद्धि होगा और MIRV टेक्नोलॉजी को इसमें इंटीग्रेट करने से असल में भारत के क्षमता में और वृद्धि आ चुका है और ये आने वाले समय में इंडिया के जो रॉकेट फोर्स है उसमें भी जोड़ा जाएगा। मिस्टर दास की तरफ से ये भी दावा किया गया है कि भारत की तरफ से ये जो रॉकेट फोर्स का डेवलपमेंट किया जा रहा है असल में ये शॉर्ट और लॉन्ग रेंज के क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइलों से लैस एक ऐसा फोर्स होगा जो कि चाइना को काउंटर करने के लिए मतलब भारत के साथ लगे हुए बॉर्डर में चाइना के जो मिलिट्री डिप्लॉयमेंट है और मिलिट्री प्रेजेंस है उसे काउंटर करने के लिए ही भारत की तरफ से तैयार किया जा रहा है। और रॉकेट फोर्स के ऊपर रोशनी डालते हुए प्रोफेसर दास की तरफ से यह भी दावा किया जा रहा है कि भारत के द्वारा जो डेढ़ सौ से पाँच सौ किलोमीटर रेंज वाले प्रलय मिसाइलों का डेवलपमेंट किया गया है ये असल में रॉकेट फोर्स का प्राइमरी हथियार होगा और ये जो हथियार है ये चाइना के विरुद्ध भारत को एक तरीके से काफी ताकतवर भी बनाएगा। पर दोस्तों, मिस्टर दास के एनालिसिस में ये भी दावा किया जा रहा है कि भारत के जो MIRV टेक्नोलॉजी है ये नो डाउट भारत को चाइना के खिलाफ सेकेंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी और न्यूक्लियर डिटरेंस को मजबूत करने में मदद तो करेगा, लेकिन इससे रीजन में मतलब भारत और चाइना के क्षेत्र में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने का संभावना और भी बढ़ जाएगा, खास करके non nuclear conflict. Mister Das की तरफ से अपने बातों में यह भी बताया गया है कि किस तरीके से दोनों देशों के बीच में परमाणु हथियारों को लेकर डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है और जिस तरीके से दोनों देशों के पास परमाणु हथियार है इससे आने वाले समय के परमाणु लड़ाई के संभावनाएं तो एक तरीके से टल जाएगा, क्योंकि अगर ऐसा कोई लड़ाई होता है तो इससे दोनों देशों को ही भारी नुकसान होगा, लेकिन इससे कन्वेंशनल लड़ाई, खास करके लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल के नज़दीक जो छोटे मोटे झड़प है, उसमें कई गुना वृद्धि हो सकता है। मिस्टर दास की तरफ़ से अपने एनालिसिस में यह भी बताया गया है कि ऐसे परमाणु हथियारों के डेवलपमेंट, खास करके MIRV जैसे हथियारों के डेवलपमेंट के बाद दोनों देशों के तरफ़ से ही सतर्कता के साथ अपने कदम को आगे बढ़ाया जाएगा और दोनों देशों के बीच में जो कम्युनिकेशन है, खास करके मिलिट्री टू मिलिट्री कम्युनिकेशन, उसे और स्ट्रॉन्ग किया जा सकता है, जिससे कि किसी भी तरीके का कोई मिस एडवेंचर या फिर मिस कैलकुलेशन ना हो। क्योंकि इस तरीके के जो परमाणु हथियार है, इससे असल में लड़ाई नहीं होता है, बल्कि एक तरीके से तबाही होता है। पर दोस्तों, शायद प्रोफेसर दास को यह पता नहीं था कि चाइना काफ़ी पहले ही MIRV टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट कर चुका है और भारत के पास परमाणु हथियार होने के बावजूद चाइना के तरफ़ से भारत के क्षेत्र में घुसपैठ करने का लगातार प्रयास किया जाता है, जबकि दूसरी तरफ़ जिन देशों के पास परमाणु हथियार नहीं है, उन देशों के साथ भी चाइना का जो बॉर्डर डिस्प्यूट है वो काफ़ी अधिक है और लगभग चाइना का उन सभी देशों के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट है जो कि चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करता है, चाहे वो लैंड बॉर्डर हो या फिर समुद्री बॉर्डर। इवन ऐसे भी कुछ देशों के साथ चाइना का बॉर्डर डिस्प्यूट है जिनके साथ चाइना का कोई बॉर्डर नहीं लगता है। मतलब इससे एक बात तो साफ़ हो जाता है कि चाइना एक एक्सपेंशनिस्ट कंट्री है जो कि किसी भी हद में अपने पड़ोसी देशों के ज़मीन को हथियाना चाहता है और इसे रोकने के लिए अगर भारत को MIRV टेक्नोलॉजी को डेवलप करना पड़ता है तो ये लड़ाई को बढ़ाने को लेकर नहीं बल्कि लड़ाई को रोकने को लेकर है। और दोस्तों, साल 2020 में चाइना के तरफ़ से बॉर्डर में जो घुसपैठ करने का प्रयास किया गया और उसके बदले में चाइना को जो नुकसान उठाना पड़ा, उसके बाद तो शायद चाइना इस तरीके की हरकत करने से पहले सौ बार सोचेगा, लेकिन अगर फिर से चाइना की तरफ़ से ऐसा कोई हरकत किया जाता है तो चाइना को जो जवाब मिलेगा वो पहले के मुकाबले में और भयंकर होगा। और दोस्तों, मेरा मानना यह है कि MIRV टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट भारत के लिए एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है और इससे लड़ाई बढ़ेगा नहीं बल्कि लड़ाई में कमी आएगा और अगर लड़ाई बढ़ता है तो एक ही बार फुल एंड फाइनल लड़ाई होगा। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे अमेरिकी एक्सपर्टों की तरफ़ से भारत के हथियारों को लेकर लगातार बयान दिया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ very short range air defence system को लेकर DRDO के तरफ़ से और एक बड़ा तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि defence research and development organisation मतलब DRDO के तरफ़ से और एक राउंड के very short range air defence सिस्टमों के टेस्ट को लेकर तैयारी किया जा रहा है। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि इस बार के ये जो टेस्ट है, ये असल में काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस टेस्ट के दरमियान शॉर्ट रेंज में टारगेट को निशाना बनाया जाएगा, जो कि यूज़र ट्रायल के सबसे महत्वपूर्ण स्टेज है। हालाँकि दोस्तों, कुछ ही दिन पहले मतलब फरवरी 2024 में DRDO के तरफ़ से very short range air defence system के दो सफलतापूर्वक परीक्षण को अंजाम दिया गया था और ये परीक्षण high speed unmanned aerial target के खिलाफ था, जो कि इसके ऑपरेशनल लिमिट मतलब छह किलोमीटर के जो अपर लिमिट है, वहाँ पे ही टेस्ट हुआ था। और बेसिकली इस टेस्ट के दरमियान लॉन्गेस्ट डिस्टेंस में very short range air defence system के कैपेबिलिटी को जांचा गया था। पर इस बार के जो टेस्ट है, वो असल में सबसे शॉर्ट रेंज में सब मतलब सबसे करीबी डिस्टेंस में very short range air defence system के कैपेबिलिटी को जांचना है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि यह डिस्टेंस केवल एक किलोमीटर का होगा।
मतलब एक किलोमीटर दूर ही कैसे टारगेट को निशाना बनाया जा सकता है, उसे DRDO के तरफ़ से जांचा जाएगा। और दोस्तों, ये भी देखा जाएगा कि very short range air defence system किस तरीके के लो ऑल्टीट्यूड के एरियल टारगेटों को क्लोज डिस्टेंस में न्यूट्रलाइज करता है। दोस्तों, ऐसे टेस्ट को सबसे महत्वपूर्ण टेस्ट के रूप में इसीलिए देखा जा रहा है क्योंकि लो ऑल्टीट्यूड में और करीबी जो टारगेट है उसे डिटेक्ट करके उसके खिलाफ मिसाइलों को डिप्लॉय करना काफ़ी कम समय के अंतर्गत अंजाम देना पड़ता है। मतलब DRDO के पास जो रिएक्शन टाइम है वो ना के बराबर होगा। और इसी वजह से दोस्तों शॉर्ट रेंज के टारगेटों को निशाना बनाना इतना मुश्किल होता है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि ये जो लोअर लिमिट ट्रायल है, इसे एक बार सफलतापूर्वक रूप से परीक्षण कर लेने के बाद शायद इन मिसाइलों को इंडियन आर्म फोर्सेस को सौंपने को लेकर भी तैयारी शुरू कर दिया जाए। बेसिकली दोस्तों, ऐसे जो मिसाइल है, इसका काफ़ी अधिक आवश्यकता इंडियन आर्म फोर्सेस को है और रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे टोटल दो अलग अलग very short range air defence systems को भारत की तरफ़ से निर्माण किया जा रहा है, जिनमें एक तो लेजर बीम राइडिंग टेक्नोलॉजी वाले मिसाइल होगा, जबकि दूसरा मिसाइल असल में आईआर मतलब इंफ्रारेड गाइडेड मिसाइल होगा। और आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस की तरफ़ से करीबन 6800 करोड़ रुपए के ऐसे मिसाइलों को खरीदने को लेकर अनुमति भी दिया गया है, जो कि चाइना और पाकिस्तान दोनों देशों के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में डिप्लॉय किया जाएगा। और दोस्तों, ये जो मिसाइल है, ये बेसिकली भारत में इग्ला एस जैसे मिसाइलों का जगह लेगा, जो कि अब तक रशिया से भारत के द्वारा खरीदा जा रहा था। इवन रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि कुछ मिसाइलों को भारत के द्वारा रशिया से खरीदा जाना था, जिसके लिए एक ऑर्डर भी प्लेस किया गया था, लेकिन अब उस ऑर्डर के अंतर्गत मिसाइलों को नहीं खरीदा जाएगा। मतलब रशिया से हथियारों के सप्लाई में डिले होने के कारण भारत की तरफ़ से अब ये जो मिसाइल है, इसे स्क्रैप किया जा रहा है। और दोस्तों, ये जो इग्ला जैसे मिसाइल सिस्टम है, ये असल में रशिया यूक्रेन के लड़ाई के दरमियान काफ़ी अधिक इस्तेमाल हुआ है। और आप लोगों को ये भी बता दूँ कि ऐसे मिसाइलों की जो सफलता है, वो रशिया यूक्रेन के लड़ाई में सबसे अधिक है। यूक्रेन के तरफ़ से अमेरिकी निर्मित और यूरोप के द्वारा निर्माण किया हुआ shoulder fire surface to air मिसाइलों को जहाँ पे लड़ाई में भारी मात्रा में इस्तेमाल किया जा रहा है तो वहीं पे रशिया की तरफ़ से भी इग्ला सीरीज़ के मिसाइलों को यूक्रेनियन हथियारों के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। और इसी वजह से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि पूरा दुनिया में शोल्डर फायर मिसाइलों का जो होड़ है वो कई गुना बढ़ चुका है और लगभग सभी देश अपने शोल्डर फायर मिसाइलों को इधर बना रहा है या फिर किसी न किसी अन्य देश से खरीद रहा है। और इसी तर्ज पे भारत के द्वारा भी आगे बढ़ते हुए अपने खुद के शोल्डर फायर मिसाइलों को बनाया गया है, जिनमें ये very short range surface to air missile तो शामिल है ही, साथ में man portable anti tank guided missile भी शामिल है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि भारत इस तरीके से मिसाइलों के मामले में कितने साल तक अपने आप को संपूर्ण रूप से आत्मनिर्भर कर लेगा? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।